कि नमस्कार दोस्तों मेरे नाम आशी श्राठ और इंडियन रेल डाइनेमिक्स चल्ड मापका स्वागत है अगर आज आप मेरे चल्ड पर नहीं आएं कॉंटेंट पसंद आए तो सब्सक्राइब करना मत बुलेगा दोस्तों हमारे देश में बीती दिनों काफी रेल गटनाय हुई ऐसे में ट्रेक की जो सुरक्षा है उसको बढ़ाने के लिए काफी मांग हो ही रही थी ऐसे में हम लोग जानते हैं कि देश में कवच नाम की एक अपनी इंडिजनेशनली मेड टेक्नलोजी हमारे पास मौजूद है जिसको टीसी एस ट् कुछ परिणाम दिखने लगे हैं तो बड़े टेंडर अगस्त में निकाले गए हैं यह इस कवच के जो बड़े टेंडर निकाले गए हैं लगबक पास जार से लेकर के साथ जार रूट किलोमेटर तक के टेंडर है तो इसका मनी कंट्रोल के हिसाब से जो कॉस्टिंग के हिसाब से लगाए जाएंगे और कवस्ट के अंदर जो भी हमारे मेन कंपोनेंट्स होते हैं जाए वह आरे फाइडी जो ट्रेक साइड टावर हो गया डेटा सेंटर हो गया उन सभी का मैंने एक्स्प्लेनेशन अच्छे साब लोग को इस वीडियो में दे रखा है आप इ प्रदेश गुजरात और जारकंड मौजूद हैं लगबग 18 टेंडर निकाले गए हैं और इन टेंडर के साथ में दू टेंडर अलग से और निकाले गए हैं कवच रिलेटेट इंफ्रस्ट्रक्ट्टर को त्यार करने के लिए उत्तर प्रदेश तिलंगाना महरास्ट्रा कर अगस्त में जो टेंडर खोलेगा हैं लगबग अक्टूबर तक यह कंप्लीट कर लिए जाएंगे तो अभी कुछ दस बड़े टेंडर के बारे में आपको बताता हूं जो कि कुछ इस प्रकार हैं जैसे की जारकंड में चक्रदरपूर में सप्लाइइ इंस्टोलेशन टेस की है ऐसे महाराष्ट्रा में मुंबाई में सर्वे डिजाइन सप्लाइशन टेस्टिंग और स्टेशनरी कवच चो कि लगाए जाएगा लगबग 140.02 करोड रुपे का यह प्रोजेक्ट और 11 अक्टूबर तक की इसकी टाइमिंग है डेडलाइन की और महाराष्ट्रा में ही 8 7 करोड रुपे का का मैं 11 अक्टूबर ही डेडलाइन है और महाराष्ट्रा में ही भूसावल में यहीं सही ग काम हुण है 102 22.53 करोड रुपे का काम है 11 अक्टूबर इसकी डेडलाइन है तो महारास्ट्रा के अंदर के यह बड़े बड़े टेंडर थे अगला है किरला में तिरुवननंता पुरम में जहांपे प्रोविजन औफ कवच बिट्वीन सोरानपुर जंक्चन करोड का यह ओडर होने वाला है और 24 अक्टूबर तक इसको पूरा करना है अगला अंदर प्रदेश में विजय वाड़ा में प्रोविजन औफ कवच बिट्विन विजय वाड़ा एंड डुवद्धा सेक्शन जहां पी 59.51 करोड का ओडर है और 7 अक्टूबर तक इसकी डेड लाइन है कंप्लीट करने की तेलंगाना महाराष्ट्रा कंडनाटका और अंदरप्रदेश में जो कि साउथ सेंट्रल रेलवे से रिलेटेट हमारे अलग से और निकाले गया थी जो मैं आपको पहले बताए थे ना ग्राउंड इंफ्रसेक्टर को त्यार करने के लिए जहां इस पर ज्यादा फोकस है और यह आप लोगों को साउथ सेंटर रिल्वे का वही लाका दिख रहा होगा जहां पर आप लोगों को माल गड़ी के आवज आई बहुत ज्यादा देखने को मिलती होगी आज यहाँ पर क्वाड रप्लिंग ट्रिप्लिंग के काम भी काफी तेर करना है और लगनों डिवीजन के अकॉर्डिंग यहाँ पर बताया जा रहा है कि रेडियो सिग्नल स्टेंट इंडिकेटर आर एसस आई रिकॉनाइंशन सर्वे ऑफ 2093 किलो मीटर इन कनेक्शन वीद कवच ओवर इस्टन रेलवे तो काफी बड़ा हिस्ते इसमा आएगा 6.16 करोड रुपे का यहाँ पर जो और है और 10 सिंबर तक इसको कम्लीट करना मतलब अभी बहुत जल्दी इसको कम्लीट कर ले जाएगा उत्रप्रदिश में एक बड़ 12-18 मेने का रखा गया है तो हम लोग इसमें एक चीज और देख रहे हैं कि इसमें चोटे बड़े टेंडर और भी निकाले गए हैं टोटल मिलाकर कि जो 7000 से 5000 रूट किलो मेटर पर अभी फिलाल काम होना है 3000 किलो मेटर पर काम हो चुका है और दोस्तों कवच 4.0 के जो यह अगस्त में और आगे हम लोग इनको पूरा होते हुए देखेंगे नवेंबर ऑक्टूबर तक उसके बाद इसका phase 2 स्टार्ट होगा October end में या फिर इस साल के end या फिर नए साल की सुरुवात में तो वहाँ पर Face 2 में और order निकाले जाएंगे उसमें लगबग 2000 route km और cover के जाएगा तो हम मान के ये चल सकते हैं कि लगबग 10,000 route km जो है वो complete हो सकता है आने वाले 2-3 सालों के अंदर और ये main main हिंसों को जरूर cover कर लेंगे पहले ही ताकि हम लोग जहाँ पर burden जादा है ट्रेंस का वहाँ पर accident रोके जा सकें आप लोगों को मैंने कुछ मेंने पहले एक cover और दी थी कि भारती railway ने पहले तया कर लिया है कि चाय इंफ्रसक्चर जो है कवच का देश में फैलने में टाइम लगे अर्साट जार रूट किल्यूमेटर में लेकिन हम लोग हमारे यहां पर मौजूद सभी लोकोमोटिफ के अंदर पहले ही cover को इंस्टॉल कर देंगे ऐसे में फेस बन के तहट दस जार लोकोमोटिफ के अंदर पहले कवच को इंस्टॉल किया जाएगा पहले में रेलडेल जो कि भारती रेलवे की एक ऑप्टिकल फाइवर और वाई-फाइ रिलेटेट काम करने वाली कंपनी है और यह जो है इसने नियूस दिये एक बड़ी कि आने वाली 19 सितंबर 2024 को भारती रेलवे फ्लॉट करने वाला है 7000 क्रोड के एक बड़े ओर जिसमें लोकोमोटिफ के अंदर कवच का इंस्टॉलेशन करना है तो 10,000 लोकोमोटिफ में कवच लगाने के ऊपर हमारा जो पहला कदम है वो देखने को मिल रहा है भारती रेलवे फास्ट ट्रेक पर काम कर रही है और सेफ्टी को रिलेटेट जो एक काम इस पर बहुँ जदा फोकस आ गया है भारती रेलवे का और अब नवरतना कंपनी ब सब्सक्राइब करने के लिए तो कुछ इस तरीके से हमारे दीश में कवच के इंस्टोलेशन के लिए अब कुछ काम हो रहा है और सरकार ने जो बाती की थी वो बिल्कुल हवा में नहीं कई थी अब उन्होंने फास्ट ट्रेक पर बहुत जल्दी ही नई सरकार बनने के जंदे मातरम भारत मता की जैए झाल झाल